रिवीजन एवरीथिंग में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, भारतीय इतिहास में आज हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में पढ़ेंगे जो इस प्रकार हैं कि कैबिनेट मिशन, संविधान सभा, अंतरिम सरकार, माउंटबेटन योजना और अंतरिम सरकार जो बनी हुई थी उस समय, उसमें कौन-कौन से मंत्री बनाए गए थे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि कैबिनेट मिशन क्या था। जो कैबिनेट मिशन था वो 1946 में भारत आया, इसको ध्यान रखिएगा। देखिए, इंग्लैंड के लेबर पार्टी के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने यह घोषणा किया कि 1948 तक ब्रिटिश हिंदुस्तान छोड़ देंगे। इसी प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए एटली ने अपने कैबिनेट मंत्रियों को भारत भेजा, जिसे कैबिनेट मिशन कहते हैं, जिसमें तीन मंत्री थे। देखिए, यहाँ पे जो कैबिनेट मिशन था ये भारत में संविधान बनाने के लिए आया हुआ था कि या लोग, क्योंकि अगर मान लीजिए भा-, अंग्रेज भारत छोड़ देते तब अंग्रेज में शासन प्रणाली आगे कैसे बढ़ेगी, इसीलिए इन लोगों ने कैबिनेट मिशन भारत भेजा। ठीक है, जिसमें तीन मंत्री थे। कौन-कौन थे वो? क्रिप्स, अलेक्जेंडर और लॉरेंस। तीनों का नाम याद रखिएगा। इसको कैसे याद रख सकते हैं? क्रिप्स का के, अलेक्जेंडर का ए, लॉरेंस का एल, यानी काल। यानी ये तीन मंत्री कैबिनेट मिशन में आए हुए थे। तीनों का नाम इंपॉर्टेंट क्यों पड़ता है? क्योंकि एग्जाम में कई बार एक नाम और ऐड कर दिया जाता है और पूछा जाता है बताइए कि निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन के अंतर्गत भारत नहीं आए हुए थे, इसीलिए इन तीनों का नाम याद रखिएगा। ठीक है, कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष, अध्यक्ष लॉरेंस थे। कैबिनेट मिशन में दो प्रावधान किए गए थे, यानी कि जो कैबिनेट मिशन भा-, भारत आया था उसका जो अध्यक्ष था वो लॉरेंस था। ठीक है, और इसमें दो प्रावधान किए गए थे, कौन-कौन से? पहला संविधान सभा, यानी कि भारत में संविधान सभा गठित की जाएगी जिसमें तीन सौ नवासी सदस्य होंगे। और दूसरा क्या था? अंतरिम सरकार। अंतरिम सरकार के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। कैबिनेट मिशन ने एक पृथक पाकिस्तान के प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया, जिस कारण भारत में सांप्रदायिक दंगे बढ़ने लगे। अब आप लोग ये सोचेंगे कि अंतरिम सरकार क्यों बनाई गई, क्योंकि देखिए भारत में किसी को उतना अनुभव था नहीं, इसीलिए अंग्रेजों ने कहा कि हमारे भारत छोड़ने से पहले आप कुछ कुछ धीरे-धीरे सरकार चलाते रहिए, जिससे आपको कुछ ना कुछ अनुभव प्राप्त हो जाए कि सरकार चलती कैसे है। इसीलिए अंतरिम सरकार गठित की गई और जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। और क्या हुआ कि इन लोगों ने पाकिस्तान की मांग को खारिज कर दिया कि भारत मतलब कोई दूसरा देश नहीं बनेगा, जिस कारण भारत में और भी दंगे भड़कने लगे। ठीक है, फिर आगे है माउंटबेटन योजना। माउंटबेटन को वायसराय बनाकर भारत भेजा गया। उन्हें यह विशेष हिदायत दी गई कि यथासंभव भारत को संयुक्त रखा जाए। माउंटबेटन ने भारत को संयुक्त रखने का प्रयास किया, किंतु सांप्रदायिक तनाव के कारण बाल्कन प्लान के तहत भारत का विभाजन कर दिया गया। यानी देखिए, ये जो माउंटबेटन था, ये भारत में केवल स्वतंत्रता देने और अलगाव करने ही आया था। हालाँकि इसको हिदायत दी गई थी कि यथासंभव यानी जितना हो सके भारत को एकत्रित रखा जाए, एक रखा जाए। किंतु समस्या क्या हुई, भारत में इतना ज़्यादा दंगा उस समय भड़क गया था कि अलग देश बनाने के अलावा कोई समा मतलब कोई समाधान ही नहीं बचा था। इसीलिए पाकिस्तान का निर्माण हुआ, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए भारत और पाकिस्तान का विभाजन किस प्लान के अंतर्गत किया गया, तो वो बाल्कन प्लान के अंतर्गत किया गया, ठीक है। फिर अब आगे देखते हैं, 4 जुलाई 1947 को भारत के स्वतंत्रता का विधेयक ब्रिटिश संसद में प्रस्तुत किया गया और 18 जुलाई को भारतीय स्वतंत्रता विधेयक पारित हो गया। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि जो स्वतंत्रता का विधेयक था वो ब्रिटिश की संसद में कब पहुँचा, तो 4 जुलाई 1947 को, और पास कब हुआ, तो 18 जुलाई 1947 को विधेयक पास हो गया, यानी पारित हो गया, ठीक है। फिर 14 अगस्त उन्नीस उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान का निर्माण हुआ तथा 15 अगस्त 1947 को भारत को स्वतंत्रता मिल गई। तो माउंटबेटन योजना में क्या क्या मेन बात कि किस प्लान के तहत भारत को अलग किया गया, मतलब भारत और पाकिस्तान का विभाजन किया गया, तो बाल्कन प्लान के तहत। और स्वतंत्रता का विधेयक अंग्रेजों के यहाँ कब आया, 4 जुलाई 1947। विधेयक कब पारित हुआ, 18 जुलाई 1947 को, ठीक है। फिर अब अंतरिम सरकार के बारे में हम देखते हैं कि ये क्या था। इसका निर्माण क्लीमेंट एटली ने 2 सितंबर 1946 में किया। उस समय वायसराय लॉर्ड वेवेल था तथा उपाध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। यानी जो अंतरिम सरकार थी इसका जो हेड था वो लॉर्ड वेवेल तथा उपाध्यक्ष वो जवाहरलाल नेहरू थे। और अंतरिम सरकार में किसको कौन सा मंत्री पर मंत्री पद दिया गया था उसके बारे में भी हम चर्चा करते हैं। इन सब का नाम याद रखिएगा क्योंकि पूछ लिया जाता है कि बताइए जो 1946 में अंतरिम सरकार का गठन हुआ था उसमें किस मतलब किसे कौन सा मंत्री परिषद दिया गया था, मतलब किसे कौन सा मंत्री बनाया गया था। तो सबसे पहले देखते हैं जवाहरलाल नेहरू, इनको प्रधानमंत्री उस समय भी बनाया गया था। फिर है हमारे लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिनको गृह एवं सूचना प्रसारण मंत्रालय दिया गया था, ठीक है। फिर है राजेंद्र प्रसाद जी, इनको कृषि एवं खाद्य आपूर्ति विभाग दिया गया था। फिर है बलदेव सिंह, इनको रक्षा मंत्रालय दिया गया था, इनको रक्षा मंत्री बनाया गया था। फिर है जॉन मथाई, इनको उद्योग मंत्री बनाया गया था। लियाकत अली, इनको वित्त मंत्री बनाया गया था। तो लियाकत अली वाला याद रखिएगा क्योंकि विभाजन के बाद ये पाकिस्तान में चले गए तो ठीक है। तो लियाकत अली को याद रखिएगा कि लियाकत अली को यहाँ पे वित्त मंत्री का पद दिया गया था। फिर है अरुणा आसफ अली, इनको रेल मंत्री बनाया गया था। होमी जहांगीर भाभा, इनको ऊर्जा मंत्री बनाया गया था। योगेंद्र नाथ को कानून मंत्री बनाया गया था और सी राजगोपालाचारी को शिक्षा मंत्री और जगजीवन राम को श्रम मंत्री बनाया गया था।
तो यहाँ पे सब तो इकट्ठा हम लोग याद नहीं कर सकते, लेकिन थोड़ा बहुत जो एक आध ट्रिक होता है उसको हम शेयर कर देते हैं। देखिए, सबसे पहले प्रधानमंत्री में आपको कंफ्यूज होना ही नहीं है, क्योंकि जनरल सी बात है कि वो भारत जब आज़ाद हुआ उसके बाद भी वो प्रधानमंत्री थे। सरदार पटेल को गृह एवं सूचना प्रसारण मंत्रालय याद रखिएगा। बाकी राजेंद्र प्रसाद को कृषि एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री कहा गया, क्योंकि देखिए राजेंद्र प्रसाद जी बिहार से थे और हमारे उत्तर प्रदेश और बिहार में जो ज़्यादातर काम होता है या फिर ज़्यादातर जो रोजगार होता है वो खेती बाड़ी से ही जुड़ा हुआ होता है, है ना। इसीलिए समझ लीजिए इनको कृषि एवं खाद्य आपूर्ति मंत्रालय बनाया गया। फिर है बलदेव सिंह, इनको रक्षा मंत्री बनाया गया था। याद कैसे कीजिएगा, बलदेव यानी जिनके पास बल हो, यानी तभी वो रक्षा करेगा, अगर बल है तभी रक्षा करेगा, यानी कि बलदेव सिंह को रक्षा मंत्रालय दिया गया था। फिर जॉन मथाई उद्योग मंत्री, लियाकत अली वित्त मंत्री, इनको तो याद ही रखना पड़ेगा क्योंकि ये बाद में पाकिस्तान में शिफ्ट हो गए थे। अरुणा आसफ अली को रेल मंत्री बनाया गया था। रेल कैसी होती है? बड़ी सी। देखिए इनका नाम भी वैसे है, अरुणा आसफ अली। हम केवल ट्रिक के तौर पे बता रहे हैं, प्लीज़ कोई दिल पे मत लीजिएगा, ठीक है। तो अरुणा आसफ अली को रेल मंत्री बनाया गया था। फिर होमी जहांगीर भाभा, इनको ऊर्जा मंत्री बनाया गया था। होमी जहांगीर भाभा जी तो वैसे भी साइंटिस्ट थे, समझ लीजिए उनके पास बहुत सारी ऊर्जा थी, यानी उनको ऊर्जा मंत्री बनाया गया था। फिर योगेंद्र नाथ जी को कानून मंत्री, सी राजगोपालाचारी को शिक्षा मंत्री और जगजीवन राम को श्रम मंत्री बनाया गया था, ठीक है। फिर एक पॉइंट आप लोग और देख लीजिए कि उन्नीस सौ इक्यावन बावन के चुनाव के फलस्वरूप बनने वाली पहली सरकार में विदेश मंत्री जवाहरलाल नेहरू तथा शिक्षा मंत्री अबुल कलाम आज़ाद थे। यहाँ पे इम्पोर्टेंट क्यों है कि अगर आपसे अंतरिम सरकार के शिक्षा मंत्री पूछा जाए तो सी राजगोपालाचारी जी हैं, यानी जो अंतरिम सरकार का गठन किया गया था उसमें जो शिक्षा मंत्री थे वो सी राजगोपालाचारी थे। जबकि जब भारत आज़ाद हो गया उसके बाद चुनाव हुआ, फिर जब शिक्षा मंत्री बने तो हमारे अबुल कलाम आज़ाद जी बने और जो विदेश मंत्री वो जवाहरलाल नेहरू, यानी प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री दोनों जवाहरलाल नेहरू थे। तो ये था कैबिनेट मिशन और अंतरिम सरकार। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.